हेलो गुड इवनिंग गाइस तो कैसे हैं आप सब? आयु सब अच्छे होंगे। तो गाइस मेरे बुआ जी के बेटे आए हुए थे घर पर गांव में भैया दूज पर। तो ये देखिए कितने सारे पटाखे लेके आए हैं। बच्चे इतने खुश हो गए हैं ना देखकर कि भैया और चाचा मेरे इतने सारे पटाखे, फुलझड़ी वगैरह सब लेके आए हैं। सच्ची बच्चे खाना छोड़ छोड़ के आ रहे थे कि हाँ पहले हम पटाखे जला लें, उसके बाद हम खाना खाएंगे। तो ये देखिए प्रांजल हैं, मेरे देवर हैं छोटे, तो मैनपुरी में रहते हैं ये, और वहाँ से ये बीस हज़ार के ये आतिशबाजी लेकर आए हैं और देखिए हाथ में पकड़ कर जला रहे हैं। मुझे इतना डर लग रहा था ना, मैं इनसे कह रही थी, मैंने कि भैया आप है ना हाथ में लेके मत चलाओ, ऐसा रिस्की रहता है। लेकिन वो नहीं माने कि नहीं भाभी ऐसा कुछ नहीं होता है। लेकिन मुझे अंदर ही अंदर बहुत डर लग रहा था। पटाखे तो ये फोड़ रहे थे, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा डर रही थी। ऐसा है ना कभी डेंजर भी हो सकता है, क्योंकि हाथ में एकदम से चिंगारी वगैरह, हाथ जल ना जाए या हाथ में ही बम ना फूट जाए, इस वजह से मैं मना कर रही थी। लेकिन ये भैया नहीं मानने वाले ये। तो गाइस ये देखिए भैया ने एक फुलझड़ी जला के दे दी है कि भाभी एक बम आप फोड़ दीजिए, क्योंकि ये सारे मेरे लिए ही लेके आए थे कि भाभी आपको ही जलाने हैं। लेकिन मुझे इतना डर लग रहा था ना कि सच्ची में बता नहीं सकती। मैं कभी इतने बड़े बड़े पटाखे नहीं जलाती हूँ। मैं अनार, चक्री और जो छोटे पूरे थे वो मैं सब जला लेती हूँ, लेकिन मुझे इतना बहुत ज़्यादा ही डर लग रहा था। लेकिन जब मैंने जलाया ना तो मुझे बहुत अच्छा भी लग रहा था कि हाँ चलो मैं जलाने लगी हूँ। बाबू टिक्कू परेशान है, सोएगी वो। देखो कैसे घूम ली बुआ के पास। तो ये देखिए गाइस बच्चे कितना एंजॉय कर रहे हैं सच्ची में बहुत ज़्यादा। और यहाँ पर मैंने बोला था बच्चों से कि चक्री चल रही है अब इस पर कूदो, तो देखिए सारे बच्चे कूदने लग गए हैं। खुशी फ्रॉक पकड़ के कूद रही कितनी सच्ची, मुझे तो बच्चों को देख देख के ही हंसी आ रही थी। और यहाँ पर ये देखिए भैया ने फिर अनार अपने हाथों में लेके जला लिया है। सच्ची में क्या यार, भैया तो डर ही नहीं लगता है भैया को तो, लेकिन मुझे तो सच्ची बताऊँ तो बहुत डर लगता है हाथ में पटाखे लेके जलाना।
सिगरेट जलने लगी। और कौन रह गया? जाओ जल्दी लो।
और यहाँ पर देखिए भैया ने सभी को दो दो कलर वाली जो फुलझड़ी और ये पेंसिल वगैरह होती है वो सब देखिए पकड़ा दिए हैं। बच्चे सच्ची में बहुत ही ज़्यादा खुश हो गए थे आज तो, मज़ा आ गया था। बच्चे कहते अब लग रही है कि मम्मी हाँ आज दिवाली है, और जो चाचा आ गए हैं तो बहुत सारे पटाखे लेके आए हैं, तो अब लग रहा है कि हाँ आज दिवाली बन रही है।
खुशी हंसी को समझ
ये देखो
खुशी को मत दो, ये चल जाएगी।
तो कितने पटाखे लाए, पूरा झोला भर के पटाखे लेके आए हैं जो सब खत्म हो गए।
इन्हें इन्हें बच्चे अब ना हमने लो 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 ले ले।
लो खत्म, पूरा झोला खत्म।
प्रांजल के सारे ख़त्म हो गए, बताओ। तो हे गाइस गुड मॉर्निंग। तो गाइस आज बुआ जी घर जा रही हैं वापस क्योंकि उनको घर पे भी थोड़ा काम है और दूज भी हो गई है और त्यौहार भी हो गए हैं तो अब बुआ को घर जाना है। और देखिए ऋषि को ना बुआ ने बहुत ही खिलाया है तो उससे थोड़ा ज़्यादा ही लगाव है बुआ को। अब आना भैया उन्नाव, ठीक है?
खुशी हाँ। नमस्ते।
और यहाँ पर देखिए गाइस बुआ जी जब भी आती हैं किसी भी त्यौहार पर, वैसे भी आती हैं तो सभी बच्चों को पैसे ज़रूर ही दे के जाती हैं, चाहे कितने ही बच्चे हों घर पर। और यहाँ पर देखिए यहाँ खुशी खड़ी थी और गौरी को सबको ही बराबर से पैसे दे के जाएँगी बुआ जी। और यहाँ पे देखिए बुआ जी की बेटी है ये वंशु। और यहाँ देखिए गौरी कितना लाड कर रही हैं सच्ची। और ये देखिए बुआ जी ने गौरी को भी पैसे दे दिए हैं और देखिए गौरी ने कितनी तेज़ से पैसे पकड़ लिए हैं, बिल्कुल भी गिरे नहीं है उसके हाथ से। और देखिए कितनी अच्छी समझदार है बिटिया। और यहाँ पर देखिए दादी जी पैर छू रही हैं बुआ जी के। मेरी दादी की थोड़ी तबीयत ठीक नहीं रहती है, बहुत बीमार रहती हैं दादी। और गाइज़ आज ये भी बुआ के साथ में ही निकल जाएँगे क्योंकि इनको भी जाना है ड्यूटी पर। और तीन ही दिन की छुट्टी थी, इनकी ज़्यादा दिन की छुट्टी पे नहीं आए थे। तो अभी मुझे रुकना पड़ेगा क्योंकि बच्चों की अभी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है, फीवर आ रहा है और माता भी निकली हुई थी, तो फिर हम बाद में ही उन्नाव जाएँगे। तो यहाँ पर ये भी रेडी हो चुके हैं। तो चलिए गाइस अब चलते हैं, बुआ जी फूफा जी को भी विदा कर देते हैं अच्छे से और ये भी जा रहे हैं आज बुआ और फूफा जी के साथ में ही, तो चलते हैं इनको भी भेज देते हैं। तो गाइस हमारे घर में क्या होता है ना कि जब भी कोई जाता है घर में से कोई भी, तो उसे बाहर तक मतलब छोड़ने जाया जाता है, अच्छा रहता है ऐसे। तो यहाँ पर सभी लोग बाहर आ चुके हैं विदा करने के लिए बुआ फूफा जी को। तो गाइस अब ये भी जा रहे हैं ड्यूटी पर और मैं इनसे यही पूछ रही थी कि अब कब आना होगा आपका घर पर, तो ये बिल्कुल देख ही नहीं थे, चले ही जा रहे थे बिल्कुल भी। तो मैं इनसे पूछा मैं कि अब कब आओगे बता तो दो इतना। आप कब आओगे?
इकतीस दिसंबर बर्थडे।
चलो चलो ठीक है ठीक है। तो गाइस अब बुआ भी बैठ चुकी हैं गाड़ी पे और ये सब लोग बैठ चुके हैं। तो अब चलते हैं गाइस, अब मैं इस ब्लॉग को करती हूँ यहीं पे एंड। तो कैसे लगा आपको आज के ब्लॉग? ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए बाय बाय।